दोस्तों, credit card होल्डर्स के लिए rbi के तरफ से एक बहुत बड़ी खुशखबरी है और खुशखबरी ये है कि मोबाइल नेटवर्क Portability की तरह ही अब आप credit card के भी नेटवर्क को पोर्ट करवा सकेंगे, यानी कि credit card के नेटवर्क को भी आप चेंज करवा पाएंगे। और rbi इसका ड्राफ्ट बना चुकी है और जल्द ही ये फैसिलिटी credit card holders को मिलने वाला है। तो दरअसल ये क्या कुछ है credit card network portability, आज हम इसी के बारे में डिटेल में इस वीडियो में बात करने वाले हैं। इससे क्या कुछ फायदा होगा credit card होल्डर्स को, कार्ड रखने वाले लोगों को, आज इन सारे पॉइंट्स पर वन बाय वन बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों देखिए, मोबाइल का नेटवर्क को पोर्ट करना तो अब बड़ा ही आसान हो चुका है, क्योंकि एमएनपी बहुत पहले या कहिए तो पिछले कुछ सालों से लागू हो चुका है। कोई भी अपने फेवरेट नेटवर्क में या जिसकी सर्विस अच्छी है उस नेटवर्क में अपने मोबाइल के सिम कार्ड को स्विच कर सकता है बिना अपने नंबर को बदले हुए ही। उसी तरह से अब आप credit card के नेटवर्क को भी बदल सकते हैं। अब आपके जहन में यह सवाल आ रहा होगा कि दरअसल credit card का नेटवर्क होता क्या है, नेटवर्क किसे कहते हैं। तो देखिए, बड़ा सिंपल और आसान भाषा में समझिए कि अगर आपके पास credit card या डेबिट कार्ड है तो यहां पर एक लिखा होता है वीजा, मास्टर कार्ड, रूपे, इस तरह का जो भी लिखा होता है दरअसल कहिए तो वही नेटवर्क का नाम है, कहिए तो वही नेटवर्क है। और इसी नेटवर्क को बदलने का ये फीचर कहिए तो ये फैसिलिटी rbi जल्द ही लाने वाली है, क्योंकि इसका rbi ड्राफ्ट बना चुकी है, इसके बारे में घोषणा भी कर चुकी है, जल्द ही ये आम आदमी के लिए अवेलेबल हो जाएगा। अब ये जानते हैं कि credit card network port करने के क्या बेनिफिट्स होंगे। तो देखिए, इसके कई बेनिफिट्स होंगे, क्योंकि हमें और आपको सबको पता है कि हर एक credit card का ज्वाइनिंग फी लगता है, एनुअल फी लगता है। ये सारे जो चार्जेस लगते हैं ना, वो नेटवर्क के द्वारा बैंक के ऊपर किए गए चार्ज के हिसाब से ही लगते हैं। तो अगर मान लीजिए कि आपको वीजा का सस्ता कार्ड मिलता है या वीजा के कार्ड पर अगर एनुअली चार्जेस कम लगते हैं, तो अगर आप उसके नेटवर्क में स्विच करेंगे तो आपको भी एनुअली चार्ज कम पे करना पड़ेगा। Benefit number two, reward points. अलग अलग credit card के रिवॉर्ड पॉइंट भी अलग अलग तरीके से मिलता है कि अगर भाई आप सौ रुपए खर्च करते हैं तो आपको एक पॉइंट मिलेंगे, किसी कार्ड में पांच सौ रुपए खर्च करने पर एक पॉइंट मिलते हैं और किसी कार्ड में पचास रुपए खर्च करने पर एक पॉइंट मिलते हैं। यह भी सारा कुछ कार्ड के नेटवर्क के अकॉर्डिंग ही मिलता है, क्योंकि वो कार्ड का नेटवर्क कितना फीचर अपने कस्टमर्स को देती है उसी के हिसाब से कस्टमर्स को रिवॉर्ड पॉइंट मिलता है। तो अगर मान लीजिए कि किसी कार्ड पर कम खर्च करने पर ही ज्यादा रिवॉर्ड पॉइंट मिलता है और अगर उस नेटवर्क में आप जाते हैं तो यकीनन आपको ज्यादा रिवॉर्ड पॉइंट की अर्निंग होगी, यानी कि आपका यहां पर फायदा होगा। तो इस तरह से आपका नेटवर्क Portability अगर credit card का करवाते हैं तो आपको इस तरह से फायदा हो सकता है। अब बात करते हैं कि अगर किसी के पास पुराना credit card है, एग्जिस्टिंग credit card है, तो वो अपने credit card के नेटवर्क को कैसे चेंज कर पाएगा। तो देखिए, उसके लिए भी rbi के ड्राफ्ट में मेंशन है डिटेल में कि कैसे एग्जिस्टिंग कस्टमर अपने पुराने credit card के नेटवर्क को चेंज कर पाएगा। तो देखिए, हर एक credit card की एक वैलिडिटी होती है, दो साल, तीन साल, चार साल, पांच साल, चाहे जो भी वैलिडिटी हो। अगर कार्ड एक बार एक्सपायर हो गया तो दूसरी बार रिन्यूअल जैसे ही होकर के आने वाला होता है आपका कार्ड, उसी रिन्यूअल के दौरान आप अपने नेटवर्क को चेंज कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए वीजा है तो हम भाई वीजा को नहीं कंटिन्यू करेंगे, बल्कि हमें मास्टर कार्ड चाहिए। अगर मास्टर कार्ड का फीचर हमें अच्छा लगता है, अगर मास्टर कार्ड की सारी फैसिलिटी अच्छा लगता है, तो हम रिन्यूअल के दौरान वीजा के बजाय मास्टर कार्ड को चूज कर सकते हैं। यानी कि अब से पहले जो बैंक और एनबीएफसी कंपनी हमारे ऊपर कार्ड का नेटवर्क थोप दिया करती थी, अब वैसा नहीं चलेगा, बल्कि rbi का जो नया ड्राफ्ट है उसके अकॉर्डिंग आप अपने मन मुताबिक, आप अपने चॉइस के मुताबिक, आप अपने पसंद के मुताबिक अपने credit card के नेटवर्क को स्विच कर सकते हैं। इसे ही कहा जा रहा है credit card network portability, यानी कि आप अपने credit card के नेटवर्क को पोर्ट करवा सकते हैं, किसी दूसरे नेटवर्क में स्विच कर सकते हैं। तो बस यही सारा इंफॉर्मेशन है credit card network portability के बारे में। जल्द ही ये कस्टमर के लिए अवेलेबल होगा, कहिए तो credit card होल्डर्स के लिए ये अवेलेबल होने वाला है। तो चलिए आज तक के लिए इतना ही। इससे रिलेटेड अगर फिर भी कोई सवाल हो, क्वेरी हो, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा लोग साथ शेयर करें और इसी तरह के वीडियोस के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें।